नमस्कार दोस्तों, मैं Avinash Kumar, J S astro Vastu का फाउंडर, आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज जो हम विषय लेके आए हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट विषय है दोस्तों। बहुत सारे व्यक्ति, बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर विदेश सेटलमेंट के योग, विदेश में यात्रा के योग इत्यादि के बारे में क्वेश्चंस करते रहते हैं। सब अपने बायोडाटा मेरे पास भेजते हैं, date of birth, time of birth, place of birth, और साथ में पूछते हैं कि गुरुजी क्या हमारे कुंडली में विदेश योग है कि नहीं है, यदि विदेश योग है तो कब है, मैं कब जा पाऊंगा विदेश। इसी सारी चीज़ों के बारे में चर्चा करने के लिए आज मैं फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। दोस्तों, आप लोग से गुजारिश है कि यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसे क्लिक करते ही हमारे नोटिफिकेशंस ऑन हो जाएंगे और उससे क्या होगा कि आपके पास हमारी आने वाली वीडियो समय पर मिल जाया करेगी। साथ में आप हमारे चैनल में जाके हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ मैंने शादी के योग, संतान के योग, सरकारी नौकरी के योग, कुंडली मिलान, विदेश में सेटलमेंट के योग इत्यादि के वीडियो मैंने पहले से बना के रखा हुआ है। आप उसे देखें और उससे शिक्षा को ग्रहण करें। साथ में दोस्तों मैं ये भी कहना चाहता हूं कि यदि आपको पर्सनली मुझसे अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना है तो वो भी मैं करता हूं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे डिस्क्रिप्शन में हमारा मेल आईडी दिया हुआ है, हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की यदि कुछ समझ में ना आए तो आप हमसे संपर्क अवश्य करें, इसमें हिचकिचाए एकदम नहीं दोस्तों। तो चलिए हम लोग आज बात करते हैं। साथ में मैं दोस्तों कहना चाहता हूं कि अब जो शादी के सीजन भी आने वाले हैं, मैं कुंडली मिलान भी करता हूं। यदि किसी भी माता-पिता को, किसी भी परिजन को यदि कुंडली मिलाना है तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग बात करते हैं आज विदेश योग, विदेश सेटलमेंट के योग। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि विदेश योग होता क्या है दोस्तों। विदेश योग का मतलब होता है कि हम अपनी मातृभूमि से, हमारा जहां जन्म हुआ वहां से हम यदि हजारों मील दूर जाएं उसे विदेश कहा जाता है, चाहे वो हमारे देश में ही क्यों ना हो। साथ में हम लोग वहाँ के जलवायु, वहाँ के परिवेश, वहाँ के खान पान इत्यादि तो चेंज हो जाते हैं। वैदिक ज्योतिष में उससे ही विदेश कहा जाता है। लेकिन आज के ज़माने में क्या है दोस्तों, विदेश का मतलब होता है कि भारत से बाहर।
यदि हम भारत से बाहर नेपाल चले गए, हम बांग्लादेश चले गए, हम पाकिस्तान चले गए, तो इसे आज के ज़माने में विदेश कहा जाता। लेकिन हमारे वैदिक ज्योतिष में उससे विदेश नहीं कहा जाता था। विदेश का मतलब होता है कि आपकी जलवायु चेंज होनी चाहिए, आपके खान पान चेंज होने चाहिए, आपके लैंग्वेज मतलब भाषा चेंज होनी चाहिए। यदि कोई जातक, कोई व्यक्ति दिल्ली में है, यदि वो पाकिस्तान जाता है तो ना तो जलवायु चेंज होती है, ना भाषा चेंज होती है, ना खान पान चेंज होता, तो इस अनुसार वो विदेश नहीं कहलाया। यदि वही जातक व्यक्ति, यदि दिल्ली वाला यदि व्यक्ति साउथ में, हमारे भारत देश में, चाहे वो आपको चेन्नई आ जाए, कर्नाटका, केरला, आंध्र प्रदेश आ जाए, तो यहाँ क्या जलवायु चेंज हो रही है, यहाँ खान पान चेंज हो रही है, यहाँ भाषा चेंज हो रही है, तो इसे हम लोग विदेश कहते हैं। इस प्रकार अपनी कुंडली में हम लोग को समझना चाहिए विदेश का योग। दोस्तों, आपसे आग्रह है कि आप लोग अपनी अपनी कुंडलियां खोल के रखें और जो मैं बता रहा हूं वो देखें, क्या आपकी कुंडली में भी ये चीज दिख रहे हैं, ये चीज मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं, तभी आपको अच्छी तरह समझ में आ पाएगा। तो यहाँ हम विदेश योग के बारे में बात कर रहे हैं। विदेश योग हम अपनी जन्म कुंडली, हम काल पुरुष की कुंडली में बारहवें घर से विदेश योग, विदेश सेटलमेंट को देखते हैं। साथ में हमारा तीसरा घर, नौवां घर भी होना अति उत्तम है। तीसरा घर हमारी छोटी मोटी यात्रा को बताता है, नौवां घर हमारे लंबी यात्रा को बताता है दोस्तों। इसी प्रकार यदि हमारी जन्म कुंडली में हम लोग लग्न को देखते हैं, तीसरे घर को देखते हैं, हम लोग नौवें घर को देखते हैं, बारहवें घर को देखते हैं, किसी के कोई भी घर यदि बारहवें संबंध बनाता है तो इस प्रकार हम कहते हैं कि विदेश का योग बनता है। साथ में हम लोग अच्छी तरह जानते हैं काल पुरुष कुंडली में बारहवां घर हमारे शनि महाराज का कारकत्व है। बारहवां घर से हम लोग व्यय को देखते हैं, खर्चे को देखते हैं, हम लोग मृत्यु को भी उसी घर से देखते हैं, हम लोग अस्पताल को देखते हैं उसी घर से, हम लोग जेल योग भी देखते हैं, हम लोग विदेश में सेटलमेंट योग भी देखते हैं बारहवें घर से। तो क्या-क्या देखना है हमें विदेश योग के लिए? सबसे पहले अपने आप लग्न को देखिए, उसके बाद बारहवां, ये दो इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अभी मैं कुछ ही सूत्र बताऊंगा, ऐसे बहुत सारे सूत्र बनते हैं विदेश योग के। दूसरा क्या देखना, हम आजीविका को देखते हैं कि हमारा कहाँ पर आजीविका होगा, तो उससे हम शनि को देखते हैं, शनि और चंद्रमा के युति को देखते हैं, शनि और चंद्रमा के संबंध को देखते हैं। इससे हम लोग बता सकते हैं कि विदेश में सेटलमेंट है कि नहीं है। और तीसरा चीज हम लोग सेपरेटिव प्लेनेट को देखते हैं, राकेश अर्थात राहु, केतु और शनि। किसी भी प्रकार यदि वो बारहवें घर संबंध बना लेता है, साथ में चौथे घर का भी संबंध होता है, तो हम लोग कह सकते हैं कि वो अपने मातृभूमि से बहुत दूर रहेगा, बहुत दिनों तक दूर रहेगा। क्या कि ये सेपरेटिव प्लेनेट है, ये सेपरेट करता है अपने जन्मभूमि से, अपने परिवार से, अपने व्यवसाय से।
इस प्रकार हम लोग को समझना चाहिए। तो हम एक कुंडली यहाँ लगा रहे हैं दोस्तों समझने के लिए आपको। ये कुंडली आपकी गुरु कीर्तन सिंह जी की है, जिनकी जन्म 9 अगस्त 1999, जन्म का समय सुबह चार बज के पैंतालीस मिनट और जन्म का स्थान इनका है करनाल। जल जलमाना एक जगह का नाम है जो करनाल हरियाणा में पड़ता है। तो इनकी कुंडली आप देखिए दोस्तों, ये देखिए कर्क लगन की कुंडली आपको यहाँ दिख रही होगी दोस्तों। और चंद्रमा जो इनकी राशि होगी मीन राशि हो गई, सॉरी मिथुन राशि के जातक हो गई दोस्तों। अब लग्न में देखिए कौन कौन बैठे हुए हैं, बुध बैठे हुए हैं, राहु बैठे हुए हैं और सूर्य बैठे हुए हैं। दूसरे घर में देखिए धन भाव में शुक्र बैठे हुए हैं दोस्तों। फिर आप देख सकते हैं कर्म भाव में गुरु और शनि बैठे हुए हैं। मातृभाव सुख भाव में मंगल बैठे हुए हैं दोस्तों। पत्नी का घर, व्यवसाय का घर, सातवें घर में केतु बैठे हुए हैं। और चंद्रमा कहाँ बैठे हुए हैं दोस्तों? देखिएगा व्यय भाव में, विदेश सेटलमेंट भाव में चंद्रमा बैठे हुए हैं। आपको नीचे डिग्री भी आ रही होगी। षडबल में हम लोग देखे हैं इसका जो सूर्य वो एक नंबर पर षडबल में है, वही चंद्रमा सबसे लास्ट सातवें नंबर पर षडबल पर आ रहे हैं। मंगल दूसरे नंबर पर है, शुक्र तीसरे नंबर पर है। इसी प्रकार क्रमानुसार सारे आते जा रहे हैं षडबल में। या नवांश की कुंडली मैंने लगाया हुआ है। नवांश आप देख सकते हैं दोस्तों, कन्या लग्न का नवांश आपको आ रहा है। और कन्या लग्न का नवांश जो स्वामी हैं बुध, देखिए आपको बारहवें घर में विराजमान है सिंह लग्न में। चलिए हम लोग कैसे देखेंगे इसमें विदेश का योग बन रहा कि नहीं बन रहा। सबसे पहला नियम क्या है दोस्तों, यदि बारहवें का स्वामी लग्न में हो, लग्न का स्वामी बारहवें में हो, तो हम लोग विदेश यात्रा का योग बताते हैं। यदि इनकी दशा इनकी आएगी, इनके अंतर आएंगे तो ये विदेश में जा सकते हैं, यात्रा कर सकते हैं, चाहे वो एजुकेशन के लिए हो, चाहे वो व्यवसाय के लिए हो, चाहे वो वहाँ सेटलमेंट हो जाए। तो हम यहाँ क्या देख रहे हैं दोस्तों कि जो लग्न है, कर्क लग्न है, उनके स्वामी चंद्रमा है, वो कहाँ बैठे हुए हैं? मिथुन राशि में। चंद्रमा मिथुन राशि अर्थात चंद्रमा बुध को अपना मित्र मानते हैं, वो अपने मित्र राशि में बैठे हुए हैं। अब बारहवां घर कौन सा? मिथुन राशि, उसके स्वामी कौन होते? बुध होते। वो देखिएगा कर्क राशि में बैठे हुए हैं। लेकिन बुध यदि शुक्र सॉरी चंद्रमा को शत्रु मानता, लेकिन यह स्थान परिवर्तन का योग बन रहा है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ये विदेश जाएगा, विदेश यात्रा करेगा। यदि इनका संबंध आपको नौवें घर से हो जाता है तो उच्च शिक्षा के लिए विदेश जाएगा। यदि इनका संबंध पांचवें घर से होता है तो पढ़ाई लिखाई के लिए विदेश जाएगा। यदि इनका संबंध दसवें घर से होता है तो अपना व्यवसाय के लिए, अपने आजीविका के लिए वो विदेश जाएगा दोस्तों। दूसरा मैंने सूत्र, आपको सूत्र बताया था, हमको शनि को देखना है शनि का क्या मतलब चंद्रमा के साथ इनका संयोग बन रहा है कि नहीं बन रहा। तो आप देख सकते हैं कुंडली में दोस्तों, शनि हमारे आजीविका के कारक भी होते हैं। तो शनि अपनी तीसरी पूर्ण दृष्टि से वो चंद्रमा को अर्थात बारहवें घर को देख रहा है। साथ में शनि सेपरेशन का भी प्लेनेट है, वो अलग भी करता है। साथ में देखिएगा वो अपने माँ का घर, सुख घर को भी अपने सातवीं दृष्टि से देख रहा है, मतलब उसे घर बार से दूर रखेगा। तो यहाँ इसका योग बन रहा है दोस्तों। ये अपने व्यवसाय के लिए, अपने बिज़नेस के लिए, हो सकता नौकरी करने के लिए भी वो आपको विदेश जाएगा ऐसे जातक। और तीसरा चीज मैं आपको कहा, सेपरेशन, राकेश को देखना, राहु केतु और शनि, बहुत जरूरी है दोस्तों ये चीज। यदि बारहवें घर में इसकी दृष्टि पड़ेगी तभी हम कह सकते हैं कि ये विदेश जाएगा, अन्यथा नहीं जाएगा दोस्तों। तो यहाँ शनि की दृष्टि तीसरी दृष्टि पड़ रही है। साथ में केतु देखिएगा, सातवें घर में बैठ के कर्क राशि को देख रहा है, लग्न को देख रहा है, विदेश जाएगा। राहु लग्न के साथ ही बैठा हुआ विदेश हंड्रेड परसेंट जाएगा दोस्तों। अभी वो एजुकेशन के लिए गया हुआ है विदेश। अब उसके बाद इसने अभी अप्लाई किया हुआ है वर्क वीजा के लिए, तो मार्च 2021 तक से वर्क वीजा भी मिल जाएगा, वो जाके विदेश में काम करेगा और वहीं बस जाएगा दोस्तों। कहा कि शनि अपने सातवीं दृष्टि से सुख भाव को देख रहा है, अपनी मातृभाव को देख रहा है, अपने माता को देख रहा है, अपनी भूमि को देख रहा है जहां जन्म लिया है, और सेपरेशन का काम कर रहा है, वो हटा रहा है, उसे दूर कर रहा है, लंबे समय के लिए दूर कर रहा है। और अभी इसकी दशा भी शनि भी चल रही है दोस्तों, 2035 तक शनि की दशा ही चलेगी। तो ये लंबा मतलब विदेश में रहेगा। अब थोड़ा सा कुछ हम लोग चंद्र के बारे में, बुध के बारे में, लग्न के बारे में और भावेश के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। चंद्रमा देखिएगा यहाँ मिथुन राशि में स्थित है, जो कि चंद्रमा का मित्र राशि है। चंद्रमा पहले घर का भी स्वामी है, लग्न का भी स्वामी है चंद्रमा। आप इसकी कुंडली में वो बारहवें भाव में स्थित है। साथ में चंद्रमा यहाँ बैठकर अपनी पूर्ण दृष्टि से छठे घर को देख रहा है। छठा घर हमारे नौकरी का घर होता है, छठा घर हमारे रोग कष्ट का घर होता है, लेकिन हम छठा घर हम लोग नौकरी के लिए देखते हैं, उसे भी देख रहा है, मतलब उसमें अपनी शुभता प्रदान कर रहा है दोस्तों।
साथ में शनि की पूर्ण दृष्टि मैंने बताई, तीसरी पूर्ण दृष्टि से वो अपना चंद्रमा को देख रहा है। यहाँ बैठकर जो व्यक्ति को एकांत प्रिय बनाता है दोस्तों, हालांकि व्यक्ति एकांत में बैठकर अच्छी प्रकार से चिंतन मनन करता है, किसी भी डिसीजन में वो पहुंच जाता है, क्योंकि ये व्यक्ति चिंतनशील व्यक्ति, चिंतनशील व्यक्ति है दोस्तों। लेकिन ऐसे व्यक्ति ज़्यादा खर्चीले भी होते हैं, देखा गया है दोस्तों। इन्हें क्रोध बहुत ज़्यादा आता है, कभी-कभी देखा गया है ये सब चीज़। ऐसे व्यक्ति को विदेश से बहुत लगाव रहता है, उसका मन ही विदेश में रमता है, वो हमेशा ललायत रहता है विदेश जाने के लिए, और चला जाता है तो उसे अपनी मातृभूमि में आने का मन नहीं करता है, क्योंकि चंद्रमा हमारे मन का कारक है। विदेश यात्रा करने का बहुत मौका भी मिलता है ऐसे व्यक्ति को, ऐसे जातक को, चाहे शिक्षा हो चाहे रोजगार हो। ऐसे व्यक्ति का जुड़ाव किसी अस्पताल या धार्मिक संस्थान से भी हो सकता है, उसके अनुसार भी वो विदेश जा सकता है, वहाँ सेटल हो सकता है, हॉस्पिटलाइजेशन में वर्क कर सकता है दोस्तों। अब यहाँ देखिए बुध के बारे में देख रहे हैं। बुध क्या है, देखिए लग्न में बैठा हुआ। बुध किसके स्वामी हो गए, देखिएगा पराक्रम भाव के स्वामी बुध हैं और आपको बारहवें भाव व्यय भाव, भाव के स्वामी। पराक्रम भाव क्या बताता, छोटी मोटी यात्रा बताता, व्यय भाव विदेश सेटलमेंट बताता है दोस्तों। साथ में कर्क राशि में बैठे, हाँ बुध चंद्रमा को शत्रु मानता है, लेकिन स्थान परिवर्तन होने के कारण ये शत्रुता थोड़ी समाप्त हो जाती है दोस्तों। और एक चीज और देखिए, बुध की सातवीं दृष्टि वो अपने सप्तम भाव में देख रहा है, मतलब अपनी पत्नी का, अपने पार्टनर का, अपना बिजनेस का घर को देख रहा है। केतु की पूरी दृष्टि बुध पर पड़ रही है। मैं बोला राकेश की दृष्टि पड़नी चाहिए बारहवें घर के स्वामी या बारहवें घर में जो ग्रह स्थित है, तो केतु की देखिए पूर्ण दृष्टि आपको पड़ रही है किस पर, बुध पर, जो बारहवें घर का स्वामी है। यहाँ भी राकेश आ गया, मतलब विदेश का इनका हमेशा आना जाना लगा रहेगा, विदेश में सेटलमेंट भी हो सकते हैं ये। इनका स्वभाव सौम्य रहेगा, हमेशा खुश रहने वाले ऐसे व्यक्ति रहते हैं, लेकिन जब गुस्सा आता है तो बहुत जल्दी क्रोधित भी होते हैं। शांत स्वभाव, इनकी बुद्धि कुशाग्र रहेगी दोस्तों। देखने में ऐसा व्यक्ति, ऐसा जातक बहुत ही आकर्षित दिखेगा, आकर्षात्मक दिखता है दोस्तों, बहुत ही सुंदर सुडौल दिखता है, मैंने उसे खुद देखा भी है दोस्तों। ऐसे व्यक्ति कई भाषाओं के विषयों में, बहुत सारे विषयों में गहन रुचि रखता है, उसमें अध्ययन करता है, विशेषकर ज्योतिष में, गणित के विषय में, जादू के विषय में, इंजीनियरिंग के विषय में बहुत इनकी लालसा रहती है जानने के लिए कि जानना डीप में घुसते हैं इसके। ऐसे व्यक्तियों को बहुत सारे भाषाओं का भी ज्ञान होता है, क्योंकि बुद्ध हमारे भाषा को भी बताता, हमारे वाणी को बताता, हमारे बुद्धि को बताता है। गणेश जी की प्रतिमा हमारे बुद्ध भगवान की प्रतिमा होती है दोस्तों। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं दोस्तों कि इनकी कुंडली में किस प्रकार विदेश का योग बन रहा है। लग्न बारहवें घर, बारहवें घर का लग्न में स्थान परिवर्तन हो रहा है दोस्तों, प्लस शनि की दृष्टि बारहवें घर में पड़ रही है, साथ में केतु की दृष्टि बारहवें घर के स्वामी पर पड़ रही है। इस प्रकार इनके विदेश यात्रा का योग बनता है दोस्तों। यदि आप नक्षत्र में देखेंगे तो चंद्रमा राहु के नक्षत्र में है दोस्तों, और अभी जो दशा चल रही है दोस्तों, शनि की दशा चल रही है, अंतर चल रही है, बुध की चल रही है और पर्यंतर भी चंद्रमा की चल रही है। विदेश योग में कहा जाता है कि तीनों दशा अंतर पर्यंतर यदि विदेश दिखा रहा है तो ऐसा जातक, ऐसा व्यक्ति विदेश अवश्य जाएगा। यहाँ तीनों का तीनों दिखा रहा, आपस में संबंध बन रहा है। बुध जो आपको बारहवें घर का स्वामी है, चंद्रमा जो खुद बारहवें घर में बैठे हुए हैं, और जो दशा शनि है जो बारहवें घर को देख रहे हैं दोस्तों। इस प्रकार ये व्यक्ति विदेश जाता है। इसी प्रकार आपको अपनी कुंडली में देखना है, लग्न को देखिए, बारहवें घर को देखिए, साथ में राकेश को देखिए कि क्या उसकी नजर, क्या उसकी युति बारहवें घर से बन रही कि नहीं बन रही है। तभी वो सेपरेशन का काम करेंगे, तभी वो आपको अपने जमीन से, अपने परिवार से पृथक करके कहीं दूर देश भेजेंगे। साथ में हमें मंगल को भी देखना है। मंगल भी एज ए आपको सेपरेशन प्लेनेट कहलाता है। चौथे घर को अवश्य देखिए, क्योंकि हमारा सुख का घर है, हमारे माता का घर है, उसमें किसी प्रकार राकेश की दृष्टि पड़ रही है तो वैसा व्यक्ति हमेशा अपने घर से बाहर ही रहता है, चाहे वो विदेश रहे, चाहे आप 200, 400, 1000 किलोमीटर दूर रहे, अपने देश में ही रहे, लेकिन हमेशा वो अपने घर से बाहर रहता है। वहीं पर उसकी आजीविका, वहीं पर अपना काम धंधा करता, अपने परिवार का पेट पालता है। एक बार लास्ट में फिर कहना चाहूंगा दोस्तों, यदि आपको कुछ भी नहीं समझ में आए, यदि आपको अपनी कुंडली मुझसे दिखवानी चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। साथ में हम कुंडली मिलान भी करते हैं, गुण मिलान भी करते हैं दोस्तों, ग्रह मिलान भी करते हैं, आप वो भी करवा सकते हैं।
और सब्सक्राइब अवश्य करें दोस्तों, का सब्सक्राइब करने से क्या होता है कि हमारे आने वाले वीडियो आपको जल्द जल्द मिल, मिल जाया करेगी। लाइक और शेयर करना तो दोस्तों भूले ही नहीं। शेयर करने से क्या होता है कि आपके परिवार, आपके दोस्तों के पास हमारी वीडियो जाती है और आप उससे देख कर वो शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, वो देख सकते हैं अपनी कुंडली में मिला के किस प्रकार हमारे योग बनते हैं। तो आशा ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों। जय माता दी, धन्यवाद दोस्तों।